हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल आज मैं आपको बताऊंगा कि जीपियास होल्डर को यामा अरवन 5 में कैसे इंस्टॉल किया जाता है क्योंकि यामा अरवन 5 की सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि आपको इसके हैंडल वार में इतनी स्पेस नहीं मिलेगी कि आप इसको आसानी से इंस्टॉल कर सेगा तो मैंने कई जगा कई वीडियो देखे हैं कि उसको किसी तरह मोडिफाय करके उसके अलग से एक हैंडल वार लगा जाता है और फिर उसके इंस्टॉल किया जाता है तो मैं without any modification मैं आपको बता हूँगा कि कहा पर इसको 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 एक साल से यूज कर रहा हूँ तो उस तरफ से कोई दिक्कत नहीं आएगे आपको तो मेरे वीडियो का आप देखते रहें और प्लीज लाइक सब्सक्राइब और सेयर करना नाम हूँगा वो मॉबाइल ओल्डर जिसको हम यामार और फाइम में इस्टॉल करेंगे और यह मैंने आमेजन से पर्चेस किया था पिछले साल और यह 245 का उस टाइम मुझे पढ़ा था अगर आप भी पर्चेस करना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो आप वहां से पर्चेस कर सकते हैं इसको जस्तों यह जो दिया गया है यह टाइट करने के लिए इसको और एक और इ इसको लूज करके आप इसको आगे पीछे जैसे आपको ठीक लगता है वैसे आपने हिसाब से कर लेना तो आईए मैं इसको लगा के दिखाता हूँ आप तो दोस्तों यह वह जगह है जहां मैं मॉबाइल होल्डर इंस्टॉल करूंगा और इससे आपको आपके मीरर पर आपके मीर में इसको आपके मी die ऊसे आपके घामा रगवाइल झापके रापके लोके है झाल झाल कि आप देख रहे हों कि मैंना इसको इसमें इस्टॉल कर दिया है अब आप सोच रहे होगे कि पता नहीं इसमें मोबाइल लगेगा यह गिर जाएगा नहीं गिर जाएगा तो मैं इसको अब आपको इत्राइड लेके दिखाता हूं पॉन के साथ यह फोने 5.5 इंच का फोन है इसको मैं इसमें लगा रहा हूं इसको मैं सेमें इसमें होगे इसमें इसले आपको मैं माँ वावों कि अचीघा क्पिक नियाूंा आप कि अचीघा है इसमें आपको कर दो कर दो कर दो कर दो अ कर दो कर दो तो